जब पहल आपने देखा होगा कि माननी अमी साजी लखनव आये थे करीब छे महीना पहले लगवग पांच-छे महीना पहले तो उन्होंने एक यादव जी के घर भोच किया था सायद आपी लोग ने टीवी देखाया था चैनलों पर देखा हमने और उनको लगा कि हम यादव को अपने साथ जोड लें लेकिन कावायत हुई और यादव नहीं जूटा तब दूसरा रास्ता तेंब हुआ कि अब परिवार में बिर्टन है जिस तरह रामड के हाँ दीभी स पर राम ने अपने साथ लिया तो उसी तरह यहाँ ड्रामा हुआ है कि यादव मेरे साथ चलाएगा लेकिन ये दिवा स्वपन है उसी कड़ी में बीजेपी की गवर्मेंट बनी और बनते ही स्युपाल का जेट पलस की सुरक्षा हटा ली गई सोला महीने उनको बंगला नहीं दिया गया लेकिन एका ये सेकुलर मोर्चा बनते ही उनको मायवती जी का बंगला कार्याले के लिए रहने के लिए और जेट पलस की सुरक्षा दे दिए अभी और आगे देखिए मोहन भागवजी के इधर तीन चार बयान मैंने पढ़ा हू पहला बयान तो उनका कही बार आया कि हम हिंदू राष्ट हिंदू के बल पे कायम करेंगे ये बात तो समझ में आया दूसरा भी 20 दिन पहले बयान लगभग आया कि बगएर मुसलमानों के हिंदू राष्ट संभव नहीं है अभी 20 दिन पहले आया अब वो निर्देश दे पूरी की पूरी भारती जनता पार्टी मोहन भागवाजी के चंगुल में है पूरी की पूरी पार्टी उनके ही सारे पे चलती है तो वादेश क्या दे रहे हैं उनको करना चाहिए ये जब सादू संतों ने तमाम लोगों ने जब इस बात की चर्चा किया तो एक हल्चल सी पैदा हुई है तो लोगों के दिमात को डाइबर्ड करने के लिए ये सब बयानबाजी है लाल के लिए की प्राचीर से कोई प्रधानमंत्री पंदरागस्त को तरंगा फैराता है लेकिन मोदी जी कल 21 अक्टूबर को तरंगा फैराएंगे पिछड़ों को हिसेदारी नहीं मिल रही है आप जीले टुठा के दिखे थाने पे दिखे बलाग पे दिखे तस्हिल पे दिखे हम पिछड़ों के अधिकार के लिए लड़ रहे हैं हम पिछड़ों को हिसेदारी कैसे मिले इसके लिए परिसान है पिछड़ों को हिसेदारी मिले तो न्याय मिलने लगेगा पिछणों को हिसेदारी नहीं मिल रही है जिसके वज़ा से अन्यायक का सामना करना पड़ रहा है तो सौमें से कितने नंबर देंगे सरकार को? अब नंबर तो हम दे दिये थे 20 अतारी को 20 मार्च को ही दे दिये थे अब देखे होंगे साइब तो आपी लोग चला रहे थे कि सरकार उन्नीस को जसन मना रही थी हम जो है अपना जसन मना रहे थे